क्या हम जिंदगी में कभी वो कर पाते हैं जो हम अक्सर बचपन में सोचा करते थे कि एक दिन हम करेंगे? क्या हम जिंदगी में कभी वो बन पाते हैं जो हम अक्सर बचपन में खुद को बोला करते थे कि एक दिन हम बनेंगे? या कहीं हम सारी जिंदगी बस सोचते तो नहीं रह जाते कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, आज करेंगे, कल करेंगे, एक महीने बाद करेंगे, एक साल बाद करेंगे, 5 साल बाद करेंगे, जब हम इतने पैसे कमा लेंगे ना तब शायद करेंगे। और बस ऐसे करते करते महीने बीतते हैं, साल बीतते हैं, पैसे भी जैसे तैसे हम कमा ही लेते हैं, पर फिर भी वो सुनहरा समय जिसकी तलाश में हम हमेशा लगे रहते हैं, क्या वो समय हमारी जिंदगी में कभी आ पाता है जब हम असल मायने में वो कर पाते हैं जो हम हमेशा से करना चाहते थे? और क्या वो मौका हमारी जिंदगी में कभी आ पाता है जब हम अपनी नींद से जाग पाए? मैं अक्सर इन्हीं सभी सवालों के साथ लड़ता झगड़ता पाता हूं खुद को, और अक्सर मैं ये सोचा करता हूं कि कामयाबी, नाम, शोहरत, इन सभी की परिभाषाएं, मापदंड आखिर कौन तय करता है हम सबके लिए? कौन है वो जो हम सभी के ऊपर मोहर लगाता है कामयाबी और नाकामयाबी की? कौन है वो जो ये बताता है हमें कि हम वहां जा रहे हैं जहां हमें जाना है, या जहां हम जा रहे हैं क्या हमें वहां जाना भी है या नहीं? या बस यूं ही भेड़ चाल में सब एक तरफ जा रहे हैं तो हम भी सोचते हैं कि हम भी वहीं चलते हैं, शायद यही सही रास्ता हो। क्या जिंदगी का यही मकसद है कि जो सब कर रहे हैं वही हम भी करें, जहां सब जा रहे हैं वहीं हम भी जाएं, जो सब बोल रहे हैं वही हम भी बोलें, जो सब सुन रहे हैं वही हम भी सुनें? मैं अक्सर इन्हीं सभी सवालों के साथ एक उधेड़बुन में लगा रहता हूं और यही द्वंद्व मेरे दिलो दिमाग में हमेशा चलता रहता है, निरंतर, कभी नहीं रुकता। कौन है वो जो सब कुछ चला रहा है? कौन है वो जो बताता है हमें कि हाँ हम वहां पहुंच गए हैं, now we have arrived there? या कहीं ऐसा तो नहीं कि हम दुनिया के इस रंगमंच में किसी और की बनाई हुई मैट्रिक्स का हिस्सा हों और उसमें रहते हुए हम वो सब करते रह जाते हैं जो हमारे आसपास के लोग, हमारे आसपास का समाज कर रहा होता है। जो कुछ भी हमें सुनाया जाता है, दिखाया जाता है, बताया जाता है, क्या हम जाने अनजाने वही तो नहीं दोहराते रह जाते और कभी भी अपने उस मूल स्वरूप को नहीं पहचान पाते जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है our true self. Self की बातें हम सब ने अक्सर बहुत जगहों पर बहुत बार सुनी होगी। जैसा कहा जाता है अक्सर, find your true calling. But what is this calling? ये कॉलिंग होती क्या है? क्या हम कभी इन गहन सवालों के साथ ठहर पाते हैं? क्या हम कभी अपनी भागदौड़ से रुककर सोच पाते हैं कि हमें असल मायनों में जिंदगी में जाना किधर है, किस तरह की जिंदगी हमें बनानी है अपने लिए? क्या हम पूछ पाते हैं ये सवाल कभी भी खुद से? शायद नहीं, शायद कभी भी नहीं।
हमने अक्सर अपने आसपास ये सुना होगा कि जिंदगी में सबसे ज़रूरी अगर कोई चीज़ है तो वो है खुशी, happiness. But I really think otherwise. I truly believe that happiness can never be the central goal of our life. खुश हो जाना बस जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद कभी नहीं हो सकता। क्या है खुशी? कैसे हम खुशी को डिफाइन करेंगे? है क्या खुशी? क्या नया कैमरा ले लेना खुशी है? क्या मोबाइल फोन ले लेना, वो नया आईफोन खरीद लेना, क्या वो खुशी है? उस इंसान से शादी कर लेना जिससे हम प्यार करते हैं या हमें लगता है कि हम प्यार करते हैं, क्या वो खुशी है? है क्या ये खुशी? चीज क्या है आखिर? कहां मिलती है? कैसी होती है? या कभी मिलती भी है या नहीं? पर हम उस खुशी के पीछे पागल हुए पड़े रहते हैं और अक्सर वो सभी चीजें करने लगते हैं जो हम अपने आसपास के लोगों को करते हुए देखते हैं, क्योंकि हम इसी समाज का हिस्सा हैं और जो हम रात दिन होते हुए देखते हैं, अंत में हम भी वही सब करने लगते हैं। हम सोचते हैं कि अगर इस इंसान को ये करके खुशी मिल रही है, इस इंसान को ये पा लेने के बाद खुशी मिल रही है, तो अक्सर हम ये सोचते हैं कि क्यों फिर इतना जोर डाला जाए दिमाग पर अपने, क्यों कुछ अलग किया जाए, क्यों फालतू के पंगे लिए जाएं। और हम वही सब करने और वही सब खरीदने लगते हैं, वही सब इकट्ठा करने लगते हैं। पर फिर इस तरीके की खुशी कितने समय हमारे पास टिक पाती है? असल सवाल तो यही है ना, कब तक ये सारी चीजें और बातें हमें खुशी दे सकती हैं? वो नया फोन, वो नया गैजेट, वो नई कार, वो नया घर, कब तक ये चीजें हमें खुश रख पाती हैं? शायद बहुत थोड़े समय के लिए। यहां पर यह बिल्कुल ना समझे कि ये सभी चीजें जिंदगी में जरूरी नहीं है। बिल्कुल जरूरी हैं, बहुत जरूरी हैं, पर यहां बात थोड़ी अलग है, यहां बात थोड़ी गहरी है। अगर हम अपने बचपन पर गौर करें तो हम पाएंगे कि वो बहुत सी चीज़ें जो हमारे पास में नहीं होती थी और बच्चे होते हुए हम ये ख्वाब देखा करते थे कि किसी रोज़ हम इस चीज़ को हासिल कर लें तो कितना अच्छा होगा, शायद ज़िंदगी बदल जाएगी। फिर जैसे जैसे समय बीतता है हम उनमें से बहुत सी चीज़ें पा भी लेते हैं, पर फिर कितने दिन हम उस खुशी को महसूस कर पाते हैं, टिक पाते हैं उसके साथ। हम बहुत जल्दी उन सभी हासिल की हुई चीज़ों को पीछे छोड़कर किसी और की तलाश में आगे बढ़ जाते हैं, फिर से और किसी नए की खोज में, किसी नई दौड़ में। और वो सब जो पाना चाहते थे हम कभी, उन सभी को पाने के बाद भी न जाने कितनी ही बार हमने उस खालीपन को महसूस किया होगा, पर हम याद नहीं रख पाते, अक्सर भूल जाते हैं। ये यूं कहूं कि याद ना रखकर खुद को बेवकूफ बनाते हैं और फिर दोबारा कोई नया मुकाम पाने निकल पड़ते हैं, फिर ये सोचकर कि एक दिन हम खुश हो जाएंगे, पूरे हो जाएंगे। हम बिल्कुल भूल से जाते हैं कि बचपन में जितनी चीज़ें हमने चाही कि हमें मिल जाएं तो हम खुश हो जाएंगे, वो सब हमें शायद मिल भी गया।
पर क्या फिर भी हम खुश हैं? क्या वो दौड़ आज भी खत्म हुई क्या? मुझे तो नहीं लगता, बिल्कुल भी नहीं लगता। मैं मानता हूं कि अगर कोई खुशी किसी भी चीज या इंसान पर टिकी हुई है तो वो खुशी बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होती है, बहुत थोड़े समय हमारे पास रह पाती है, बहुत मोमेंट्री होती है। या अगर मैं यूं कहूं कि सारी खुशियां रिलेटिव हैं तो भी शायद गलत नहीं होगा। चंद लम्हों के लिए हमारे पास में टिकती हैं और फिर वही बेचैनी, वही एंजाइटी, वही भागदौड़, वही खालीपन हमें फिर से घेर लेता है। पर मेरे लिए खुशी से ज़्यादा अगर कोई चीज़ ज़रूरी है तो वो है सच्चाई, ट्रुथ, मीनिंग। एक मीनिंग जो हमारी ज़िंदगी को एक दिशा देता है और उस मीनिंग के आगे खुशी तो मानो बहुत छोटा सा एक शब्द लगता है। न जाने कितनी ही चीज़ें हम छोड़ देते हैं ज़िंदगी में जो हमें करनी होती हैं, सिर्फ इसलिए कि हमारे आसपास के लोग, हमारे रिश्तेदार सभी वही कर रहे होते हैं। शायद समाज ने हम सभी को इस तरीके से ट्रेन कर दिया है कि हम सोचते हैं कि अगर हमने इस उम्र तक ये सारी चीज़ें नहीं हासिल की तो हम कामयाब नहीं माने जाएंगे, बल्कि हमें समाज में एक फेलियर के रूप में देखा जाएगा। और इसी डर की वजह से हम भी धीरे धीरे वो सब कुछ भूल जाते हैं जो हमारे लिए कभी ज़रूरी हुआ करता था, जो हमारे बेरंग अस्तित्व को कुछ मीनिंग दिया करता था। और बस फिर हम भी उसी पहले से निर्धारित ढांचे में फिट होने की बेइंतहा कोशिश में लग जाते हैं, वही सब भौतिकतावाद में फंस जाते हैं। हम वही सब जुटाने लगते हैं जिनके दम पर ये समाज अपनी परिभाषाएं बनाता है कामयाबी और नाकामयाबी की। बस यही सब बातों को दिमाग में रखते हुए हम उसी तरीके का लाइफस्टाइल अपना लेते हैं, वैसा ही हम अपनी ज़िंदगी को बनाने लगते हैं। और फिर शायद वो सभी चीज़ें जो बचपन में हमारे लिए ज़रूरी हुआ करती थी, वो सारी चीज़ें धरी की धरी रह जाती हैं। हम कभी उस पुराने कैमरा को नहीं उठा पाते जिससे बचपन में हम फोटोग्राफ्स क्लिक किया करते थे। उस पेंट ब्रश को हम कभी हाथ नहीं लगा पाते जो बचपन में हमें गिफ्ट मिला था किसी ना किसी दोस्त से, किसी ना किसी रिश्तेदार से। और हम बहुत खुश हुए थे कि आज हम पेंटिंग करेंगे, अब हम पेंटर बनेंगे। किताबें तो मानो स्कूल खत्म होते ही हम ऐसे फेंक देते हैं जैसे कितनी राहत मिल गई हो। उसके बाद हम किताबों की तरफ देखते भी नहीं। वो ग्रोथ, वो डेवलपमेंट हमारा वहीं रुक जाता है। और फिर हम सोचते हैं कि हम खुश क्यों नहीं हैं यार, क्यों हमारी ज़िंदगी की परेशानियां बदलती नहीं। जी हाँ, सही सुना आपने, परेशानियां बदलती क्यों नहीं? क्योंकि किसने कहा कि परेशानियां कभी खत्म होती हैं? दरअसल सच बात तो यह है कि बस उनका स्वरूप बदलता है। जिंदगी को ध्यान से देखा जाए तो हम इवॉल्व तो कर रहे हैं, पर शायद सिर्फ बाहर बाहर से। हम वो तो बनते जा रहे हैं जो समाज ने हमें सिखाया था, जो हमारे घर वालों ने भी हमें बताया था, पर खुशी दूर दूर तक नहीं है, कहीं नहीं है। वो किस चीज की बेचैनी है जो हमें खाई जाती है? वो क्या है ऐसा जिसके ना होने से हम तड़पते रहते हैं?
I'm always filled with such never-ending questions. My mind is always in a rut to find answers of these questions. It's been years now, so many years. I thought after a certain age, I'll be able to find answers of all these questions. I'm 28 now and I still haven't figured it out. I'm still wondering and trying to find some sense of life. Maybe through my experiences, maybe through my work. But one thing that I can tell you with utmost honesty is that when you do the kind of work that resonates with you, the kind of work that you always wanted to do, the work that you always wanted to create, something that you always craved for, where your creativity, passion, inspiration, all these things are at play. Trust me, there is nothing more satisfying than that. That is something that gives meaning to our lives, to our sufferings as well. Yes, to our sufferings as well. That even our suffering has some sort of underlying meaning, a blessing in disguise maybe. Otherwise, there is no end to the hedonistic treadmill we all are riding on. It's a never-ending, pleasure-seeking pursuit with absolutely nothing substantial to take away in the end. Whatever little I've understood about life, it is that life is not about the destination, it is about the journey. It is all about the journey. So, happy journey.